जब भी कभी बात होती है समुद्र में मौजूद सबसे खतरनाग जीवों की तो मन में सबसे पहला ख्याल आता है शार्क का अब चाहे वो आज के समय की सबसे बड़ी शार्क दा ग्रेट वाइट शार्क हो या फिर प्राचीन समय में विलुप्त हो चुकी मेगा लडन शार्क अपने अपने समय में समुद्र में इन सभी की हुकूमत चला करते थे और कहा जाता है कि Megalodon शार्क दुनिया की सबसे बड़ी शार्क होने के साथ साथ धर्ती की सबसे ताकतवर जियों भी हुआ करते थे और ऐसा भी माना जाता है कि धर्ती पर आज के समय में ऐसा कोई भी जियों मौजुद नहीं जो इस मचली से टकराने की हिम्मत रखता हो। खेर आज का तो पता नहीं लेकिन आज से कई लाखो साल पहले मेगा लडन के समय में ही ऐसी बहुत से जू हुआ करते थे जो मेगा लडन की तरही विशालकाय होने की साथ साथ खतरनाग भी हुआ करते थे और उन जानवरों में से ही एक था लिव्याटन नाम का ये जानवर जो की वेल के ही प्रजाती का एक जू हुआ करता था अब वेल होने से ये मतलब नहीं कि लिव्याटन भी वेल की तरही नौन डेंजरस एनिमल रहा होगा बलकि इसके एकदम विपरेत लिव्याटन का भी समुद्री जीओं के बीच काफी आतंक हुआ करता था इसके नुकेले तेज दांत किसी भी जीओं के टुकडे कर देने के लिए काफित है अब ऐसे में इस बात के भी काफी समभावना है कि समुद्र में आतंक मचाने वाले इन दोनों ही जीओं का कभी न कभी तो सामना जरूर हुआ ही होगा और अगर ऐसा हुआ हो तो इस मुकाबले में आखिर जीत किसकी हुई होगी तो शली दोस्तों जानते हैं क्या होगा जब समुद्र में ये दो दानों आपस में टकराएंगे तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मेगलरडन दुनिया की सबसे बड़ी शार्क हुआ करते थी जिसका आकार होता था अटरा मेटर आपको आकार के कंपेरिजन के लिए बता दूँ कि ये आकार इतना बड़ा था कि इसमें आज के समय की सबसे बड़ी शार्क दग्रेट वाइट भी तीन बार समा सकती है और वहीं अगर बात की जाए इसके वजन की तो वो था करीब 55 टन जो कि ग्रेट वाइट शार्क के तुल्ला में 50 गुना जादा है अब एक हाथी कितना वजन ही होता है ये बात मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं लेकिन कि आप जानते हो कि 10 बड़े हाथी मिला कर भी मेगा लडन के वजन की बराबरी नहीं की जा सकती और अगर इसके दांतों की बात की जाए तो मैं क्या बोलूँ आप खुदी इस पिक्चर को देखकर इसका अंदाजा लगा लेजिए ये है विलूप फोचु की मेगल अडन शार्क का एक दांत जो कि एक आम शार्क की तुल्ला में काफी बड़ा है अब इतना सब जानने की बाद मन में बस यही ख्याल आता है कि इतने खतरनाग जिव के साथ कौन लड़ेगा भला लेकिन जरा रुकिये क्योंकि लिव्याटन भी किसी से कम नहीं और लिव्याटन की लंबाई भी मेगलरडन की जितने ही याने की करीब करीब 18 मीटर लंभी ही हुआ करते थे और इसका वज़न भी 57 तन के ही आसपास हुआ करता था मतलब एक बात तो साफ है कि लिव्याटन वजन और आकार में मेगालडन को पूरी तरह से टकर देने की काबिलियत रखता था लेकिन समूदर में किसी भी जीव का जो सबसे बड़ा हतियार होता है वो है उसके दाथ और मेगालडन के दाथ कितने बड़े हुआ करते थे ये बात तुम्हें आपको पहले ही बता चुका हूँ और इसके 3 मीटर तक लंबे जबडे में कुल 276 तेजधार और नुकिली दाथ हुआ करते थे लेकिन अगर बात कीजा लिव्याटन के दाथों की तो वो आकार में मेगालडन के दाथों से काफी बड़े हुआ करते थे जिसका साइस था 36 cm यानि कि मेगालडन के दाथों की तुलना में दोगुना ज़्यादा बड़े थे हाला कि गिंती में इनके पास सिर्फ 40 दांत ही हुआ करते थे पर अपने शिकार के चिथडे उड़ा देने के लिए 40 दांत भी काफी थे फिलहाल के समय में धर्ती पर मौजूद जितने भी जीव हैं उन सभी में मगरमच की बाइट फोर्स यानि की काटने की चमता सबसे जादा है और कहा जाता है कि मेगालडन की काटने की चमता मगरमच से भी दोगुना जादा हुआ करते थे वहीं लिव्याटन की बाइट फोर्स की सही जानकारी किसी के पास नहीं इतने बड़े दातों को देख कर ये कहना गलत नहीं होगा कि हो सकता है कि इसकी बाइट फोर्स मेगालेडन से भी जादा हो कोई पुखता जानकारी नव होनी की वज़े से इस बात का तो सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है और समुद्र की गहराई में दूसरी चीज़ जो एक लड़ाई में सबसे ज़्यादा काम आती है वो है किसी जीव की रप्तार और इस मामले में शार्क से उपर कोई दूसरा जीव नहीं और मेगालेडन की स्पीट तो आज के शार्क से भी दोगुना जादा यानि की 56 किलोमेटर प्रती घंटे की करीब हुआ करते थे और वहीं लिव्याटन 45 किलोमेटर प्रती घंटे की रप्तार से तैर सकता था अब बेशक चाहे रप्तार की मामले में लिव्याटन मेगालेडन से पीछे हो लेकिन ये मेगालेडन से ज़्यादा लंबे समय तक अपनी रप्तार को बनाए रख सकता था अब अगर बात की जाए दोनों ही जीओं की खासियत की तो मेगा लडन की सूंगने की छमता काफी तेज हुआ करते थे और वहीं लिव्याटन 2000 किलोमेटर दूर की आवाज को भी आसानी से सुन सकता था यहां तक की वो मेगा लडन के मुकाबले काफी बुद्धिमान भी हुआ करता था जिसके चलते ये अपने साथियों के साथ बातचीत भी किया करता था और मुसीबत के समय में उन्हें मदद के लिए पुकार भी सकता था अब इन दोनों ही जीओं के इन छमताओं को आपस में कमपेर करने के बाद ये कहना थोड़ा मुस्किल है कि इन दोनों ही जीओं की भीडन थोने के बाद जीत आखिर किसकी होगी लेकिन कही न कहीं वजन दात और रप्तार के चलते मेगा लडन के पास एड़वांटिस थोड़ा जादा है जिसकी वज़े से मेगा लडन लिव्याटन को जादा नुकसान पहुचाने की छमता रखती है लेकिन अगर ऐसे में लिव्याटन ने पहला हमला कर दिया तो उस लड़ाई में वापसी करपाना मेगा लडन के लिवी आसान नहीं होगा इन सभी बातों को जानने के बाद एक बात तो साफ है कि ये दोनों ही जिव एक दूसरे से किसी भी तरह से कम नहीं और एकी समय में मौजूद होनी की बज़े से ऐसे मौके भी जरूर रहे होंगे जब इनका एक दूसरे से सामना हुआ होगा और ऐसे में जिस किसी ने भी पहला वार किया होगा जीत भी उसकी ही रही होगी हाँ ऐसा भी हो सकता है कि ये दोनों ही जिव एक दूसरे से दूर रहकर सिर्फ छोटे ही जिवों को अपना शिकार बनाना पसंद करते हों अब सच क्या है ये तो पूरी तरसे कोई नहीं जानता और आपका क्या मानना है इस वीडियो को देखने के बाद क्या हुआ होगा जब ये दो जिव आपस में टकराए होंगे तो और ऐसे में जीत किसकी हुई होगी मुझे अपनी राइ कॉमेंट्स करके जरूर बताएं और अगर ऐसे ही किसी और भी जिव का कंपेरेजन वीडियो चाहते हो सजेसिंस के लिए नीचे कमेंट वाक्स में आपका स्वागत है वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना मत भूलना मैं जल्दी ही मिलता हूँ आपसे ऐसे ही एक और एमेजिंग वीडियो के सब्सक्राइब